साथिका संजेश पेशल देखने दर्शकंदा स्वागता है मैं हरपिंदर सिंग शिरी कालतर सहब दे जतिदर गयनी हरपिंदर सिंग बलो दावगिता गया सी की पंजाब दे वीचे सिखांते हिंदुआं दा जबरी तर्म पर बत्तन करवाया जा रहे है शिरी कालतर सहब दे जतिदर गयनी हरपिंदर सिंग बलो किते के इस दावे तो बाद असी सरदी पिंदा दा दोरा किता हर उस इनसान दे नाड़ गलबत किती जिसने इसाई तर्म अपनाया सब तो पहला तो हनु लेके चल दे हैं गुदासपूर जिते सब तो बाद असाई तर्म ने लोक रहन देने सिखान उजबरी इसाई बनावन वास्ते एक पकानडबाद साहरा जिड़ा लेया जारे है वो कुछ कीता जारे है जिसनी इसाईयत भी अजाज़त ने देन दी तले सिखानों ने पंजाब दे हिंदोनों भी गुम्रा करके टेजी देनाल इसाई बनावन दा जड़ा पंजाब दे बेची चातन है इस सरकार दी ना कथले चल रहे है श्रीय काल तक्तसाप्त जथेदार ग्यानी हरप्रिस सिंग वो देतेस ब्यान ने पंजाब देवेच नवी चर्चा छेड़ी होई है जथेदार वलो दावा कीता जा रहे है कि पंजाब चुछ सिखान दिनाल नाल हिंदुआ दावी जबरी तरम परिवर्तन कीता जा रहे है एक वार सुन दे आंके आखिर जथेदार साव वो लोग केहा की गिया है पिशले को इस साला तो पंजाब दी तर्फी दे उते हैं कुछ नकली पास्ट्रावलों सिखान उजबरी इसाई बनाउन वास्ते एक पकानवादा साहरा जिड़ा लिया जा रहे है वो कुछ कीता जा रहे है जस्ति इसाईयत भी अजाज़त पंजाब दे खासता और उतने बाढ़र दा जड़ा एरिया है पंजाब दा तर्म परवर्तन दी जड़ियों लेर चला रहे है और सिखानों गुमरा करके तल्य सिखानों ने पंजाब दे हिंदुआगो भी गुमरा करके तेजी दे नाल एसाइग बनाओनदा जड़ा पंजाब दे वेची जातन है इस सरकार दी ना कथले चाल रहे है हारप arter सिंग वलो किहा कि नकली पास्टराव वलो सिखा दे हिंदुआ दा जब्री तरम परिवर्तन कीता जारे है ग्यानि हारपे सिंग ने खास्त और दे पंजाब दे सरहधी ईलाकियां दा जिकर कीता है जाइ अकाल तक्त के जत्यदार ग्यानी हर प्रीत सिंग ने आरोप लगाया है कि पंजाब में जवर्दस्ती और प्रलोभन देकर शिक्समद्वाय के लोगों को इसाई बनाया जा रहा है आरोप लग रहे हैं कि अंतर राष्ट्रिय सीमा से लगे जिलों में बड़े पैमाने पर धर्मांतरन हो रहा है पर हकीकत क्या है ये जानने के लिए हम पहुँचे हैं अमरित सर और गुर्दासपूर जिलों में जो थे सब्तो वद इसाई तरम दे लोग रेंदे ने ए बलविंदर सिंग ने जो चर्च दिवेच हो रही प्राहतना चुशामिल होए ने इना ने अपना तरम तबदील कीता है इस वक्त हम गुर्दासपूर मौजूद हैं गुर्दासपूर शहर में एक चर्च है वहाँ पे प्रियर के बाद कुछ लोग जो हैं बाहर आए हैं उनसे बात करेंगे हम क्या नाम है आपका बलविंदर सिंग बलविंदर जी आप कब से जो है हिसाई धर्म के अंसार पूजा अर्चना कर रहे हैं प्रियाज कर रहे हैं मैं 12-13 साल से हूँ तो आपने क्यों शुरू किये क्योंकि आप पगड़ी धारी हैं सिक भी हैं तो आपको क्या चीज अच्छी लगी और आपके जीवन के ओपर क्या प्रभाव पड़ा मेरे जीवन पर बहुत अच्छा प्रभाव प्याँ मैं सात अठा जार पर दारू पीन वाला आदमी ही यह मेरी धारू जड़ी है कि कोई भी बगस नहीं कर सकाए मैं गातरा वी पाया ही सातमी ने सातमी ने बाद च फिर दारू डवल मेरी हो गई आप अमरी धारी सिख भी रहे हैं अजी अमरी धारी सिख भी रहा हूं फिर मिनुए पदा चले यह से संत है जो भी केंदे हो हुँ हुँदा है बलवेंदर सिंग ने अपने सुखा कारन तरम परिवर्थन करन नूँ असली वज़ाता से परसाड़ी टीम ने एक होर व्यक्ती मोहलाल दे नलगाल कीती है मोहलाल ने तरम क्यूं बदलिया ओ उना दी ही जुबानी सुन देया कोई डेड़ का साल तो प्रभु जी सुमसी नो पनाया जो प्रभु जी सुमसी है जो लोग कहीं दे जे को तरम बदलदा प्रभु जी सुमसी तरम नी बदलदा ओ जीवन बदलदा को मैंनु कैंसर हो गया ही कि जंब कैंसर हो गया था डावटर कहीं दे कि जनुख और घालाया करांगे प्रभू जिस्वमसी ने मैंनो ठीक कर दता मैं जो पूरी दरा कैंचल दे रो तो जादा मैंनो कोई प्रावलम नहीं तो हम फेक्चुल जो थिती है असली जो थिती है वो पताने की कोशिश कर रहे हैं कि लोग क्यों इसाई धर्म की तरफ जो है संजज स्पेशल दे विचे रुक दे की छूटी जी ब्रेक देली ब्रेक दे उस पार तो आनू लेके चलांगे अमरी सर गुर्दासपुर्तो बार साधी टीम अमरी सर दे वाकवाक पिंडा दे विच पहुंची उना पिंडा दे विच जिना दे वल्लों इसाई तरम अपनाया गया ते इना नू पूछा गया कि आखर इना ने अपना तरम पर वर्तन क्यूं किता है गुर्दासपुर्तो बार साधी टीम से चाहिदा पता लुगाउन दिले अमरी सर जिले दे पंड माहल पहुंची जोद टीम पहुंची था पंजा पुलिस दे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर दर्शन सिंग जो पास्टर वी ने अपनी पतनी दिनाल प्रातना कारे सन दर्शन सिंग अपने पकार दे वेच ही इसाई तरमनों मननवाले लोका दे नाल प्रेयर कारे सन श्याम दा वाक्त है तो दर्शन सिंग पुलिस दी वर्दी दे वेच ही सन क्योकि प्रातना तो बाद उना ड्यूटी दे वी जाना सी दर्शन सिंग जिनाने पाग बननी होई है ते उनादे नाल कुछ होर वी लोग माजूद सन जिनाने वी पगाम पनिया हुआ सन की नाओ शब्दानों दस्या गया हुई ते जद असी ये जन्यों लोग बैठे हैं इनादे वcktड आधसे क्ले कले दिया इंट्रवी लो कि ताड़ा कहिने कु त्रम बदली की ता जद की पिंदाना दे हमें गclamation को और एक दर्शन सिंग ते उना दी पत्नी मताबिक जदो तो उना ने इसाई तरम देनु सार प्रातना करनी शुरू कीती है उना नू बहुत फाता मिले है जड़ा बन गिया जदकी डॉक्टर केरे सी की असी तनु शुर ने कहीं दे हो सकता ऑप्रेशन टाइम में नदी डैथ हो जाए पासर जी बहुत असी नफरत कर दे सी इस आई तरम तो असी कहने हां के ठाग हूं देया के ये वो जो अलफाज असी जगह ते बिके मैं दसने नी चौंदी असी ओ इल्फाज वर्तदेसी की एक ओम मैस्त्राइयां एक गुरू भी पास्टनू चपेड़ं वी मारियां एना ने अब आपका प्रिवार जो है सिखिजम के जो पूजा अर्चना के जो पत्ति है उसको भी मानता है और इसायत के जो हैं उसको भी मानता है चलते हैं सब हमारे सब भाई हैं अब छोड़ थोड़ना देना चल रहें यह तो यह फेलाने वाले यह सब भाई हैं क्या ऐसे थोड़ा होता है जो मेरी बास होता है तो मंदर में मत्था टेकने से जो सिख जाएगा वो हिंदू बान जाएगा अगर कोई गुर्दवारा में जाता कोई मालो को हिंदू जाता तो जब हम खुदा को मानते हैं हमारे को शांती है दर्शन सिंग दे का राए होर लोका देनाल वी साठी टीम देवलो गाल बात कीती गई कई लोक सिख तरम देनाल जुड़े वी पहुंचे सन लोका मुताबिक इसाई तरम दियां प्रातनामा देवेच शामिल होन कारण उनना दे जीवन देवेच बदलावाया है मेरे बेटे ने कदी सिर्गटनों नी हाथ लगाया मेरे को बहुत फैदावा बहुत राम है मेरे मन को शान दिया लाल चते डराके तरम परिवर्थन करवांदियां चरचावांदी सचाईद अपता लगांदिले यसी अमरे सरदे एक होर पिंड कोट ली टोले शाहकी पहुंचे और यहां एक परिवार से हम बात करेंगे यह परिवार जो है इस परिवार ने एक वर्ष पहले ही इसाई धर्म को अपनाया है इस परिवार से जानेंगे हम कि क्यूं क्यूं सिख धर्म को छोड़के यह इसाई धर्म की तरफ गए पहले आप किस धर्म में थे और अब किस धर्म में हैं यह फूजी पहला थे अद्धाइं सेखतर में हैं थे वैसे अब अगे सोटे बच्चे थे बच्चे ने बदा दिया हमें लोग पिछी फे माँ बाप कोई पिछी होना पड़े था बस कोई और कोई बात नहीं है ऐसी भी यह हमारे जो किसने बोला है कैसा है नहीं वैसे हम लोग तो शीख धर्म में आप दलिट सम्दाइसे समंध रखते थे हैं हां हां ठीक है तो क्यों आपके बच्चों ने क्यों धर्म परिवर्तन किया और कब किया अबी एक विए कघ्चों दो साल टीट हाल हो गया है हुजी लगबगवा एडियस हैं। तो क्यों अपनाया? आपने बच्छों से बात की होगी, आप सिख धर्म में थे पहले आपके बच्छों ने क्या कहा आपको कि आपको इसाई धर्म अपनाना चाहिए। वेसे उसका मन किया उदर हो गए विस तरीके से अभी जैसे आप भी पढ़ते होंगे अख़वारों में पढ़ते होंगे कि आप को इस तरीके का लालच देकर पैसे का लालच देकर धर्म परिवतन कराया जा रहा है आपको कोई इस्तिक्य का लालच दिया गया या ड्राया गया? इस बंदे होर लोका ते नाल भी गाल बात कीती गई बंदे लोका ने जो किहा और तुसी खुद ही सुनलो आपको कि आपको अब आपके प्रिवार को इसाई धर्म अपनाना चाहिए जही एक अच्छा दर्म है और सच्चाई की राहे परमेशर जो हमें अच्छा राह दिखाता है अच्छा चलना सकाता है पहले हम बहुत पाप में चलते थे मारे बच्चे भी ठीक नहीं थे अप मेरी गवाई है मेरे बेटे की कि नालदा मेरे बेटा ठीक नहीं था इसलिए मैंने किनलदा चर्च में आना चालू किया तो मेरा बेटा बिलकुल ठीक हो गया अमरिसर और गुर्दासपुर जिलों में पादरियों ने अपने घरों में ही चर्च खोल रखे हैं और इन चर्चों में आने वाले लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है यह रुक दे हैं कि छोड़ी जी ब्रेक देली ब्रेक तो बाद जल्द हाजर होने आ शिरी कालतर सहब दे जतेदर गयनी हर्पिर सिंग वल्लो दीते गे ब्यानतो बाद असी हार इक पाक जानन दी कोशिच किती है पास्चर देनार भी गलबाद किती गी जुनाइटर क्रिश्चन फरंट पंजाब दे पर दानार भी गलबाद किती शिरी कालतक्त साब दे जतेदर वल्लो दावा कीता गया कि पंजाब अंदर तरम परिवर्थन करवान दिली फंडिंग विदेशा जो हुंदी है उसे फंडिंग दे जर्ये ही तरम बदलिया जारे है जतेदर वल्लो दावाए भी कीता गया कि इस साब नकली पास्टर वल्लो करवाया जारे है इस दिली उन्हाने पारत ते पंजाब सिरकार नों अपील कीती है पंजाब सिरकार नों भी पारत सिरकार नों भी पंजाब देवेचे चल रहे हैं चर्चावाँ विचकार असी पास्टर नालवी काल बात कीती ए पास्टर गुर्वन्त राज़ा ने अपने कार्देवेचे चर्च खोली होई है ये बिलकुल बहुत बड़ा जूट इस संसार में दुनिया में मीडिया के दवारा फैलाया जा रहा है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं खुद एक पास्टर हूँ और मैं रेंट के कराए के घर पे रहके परमेशर के वचन की सेवकाई करता हूँ क्योंके मेरे जीवन को प्रभी येसु मसी ने बदला क्योंके मेरे जीवन में पहले आज शांती थी मैं दुखी ता में निराज ता में जहर खाके मरने वाला था और प्रभी येसु मसी ने मेरे जीवन को बदला अपने अनन्द अपनी खुशी और अपनी शांती से बर दिया ठीक है आज मेरे पास चाहे मैं घर के रेंट के कराए पर रहकर परमेशर की सेवकाई कर रहा हूँ पंजाब दे जरह दी लाके अंद विच पहुंची हुई साटी टीम ने हर एक एंगल तो सचाही जनन दी कोशुश की ती असी पंजाब दे युनाइटेड कृष्टिन फ्रंट दे परदान कवल बक्षी नार्वी गालबात कीती है इस तरह का कुछ नहीं है धरम परिवरतन नाम की कोई चीज नहीं है और ये बिलकुल एक बलून है जो लोग समझ रहे हैं कि बड़ा उड़ रहा है उपर को गुबारा और कई समाज के लोग जो हैं दूसरे समाजों के लोग वो इससे डर गए हैं मेरे विचार में धरम परिवरतन जैसी कोई चीज नहीं है अगर कमल बक्षी को गुर्बानी अच्छी लगती है तो कमल बक्षी गुर्दवारे जरूर जाएगा और अच्छी भी है जाते भी हैं हम अगर कोई किसी और समाज का मनुश्य इंसान अगर वो चर्च जाता है या किसी पास्टर के पास आके बैटके उसकी धार में संगती करता है तो उसमें क्या बुरा है उसमें मैं कोई बुरा बुरा ही नहीं देखता हूँ आते हैं लोग दूसरे समाजों के लोग आते हैं उनको अच्छा लगता है तो आते हैं आरोप लग रहे हैं कि पंजाब में पैसा देकर और प्लोभन देकर सिख और हिंदूओं को इसाई बनाया जा रहा है जिसके लिए विदेशों से भी फंडिंग हो रही है मगर जब हमने धर्म परिवर्तन करने वाले लोगों से बात की पादरियों से बात की पादरी साब कहते हैं कि हमारी स्थिती अगर आप देखेंगे जिस स्थिती में हम रहते हैं तो आप समझ जाएंगे कि हम किस तरह से इन लोगों को पैसा दे सकते हैं उस दावे में सच्चाई नहीं है इते वीड़ाओं के एक होर छुटी जी ब्रेकदा ब्रेकदे उस पार दिखामांगे आखर एक इनसान अपना तर्म परवर्तन केमे कर सकते है पंजाओ दे बीच तर्म परवर्तन दा रॉड़ा कई दिना तों कि कोई वाकर ही इनसान अपना तर्म परवर्तन कर सकते है जेकर हाथ आओ केड़े केड़े तरीके ने जिनादेमसार तर्म परवर्तन किता जा सकते है ते कानून इस मसले ते की केंदा आओ तो हनू विस्तार दिनार दिखाऊने है पश्टी करंदता गया कि इसाई पायचारे वलो जबरन तरम परिवर्तन नहीं करवाई जारे बल्कि कुछ लोग इसाई तरम दे ना ते गैर कनूनी काम कारे नी इसाई पायचारे दिन लोका ने सरकार नूवी अपील की ती कि ओ अजहे लोका खिलाफ सक्त कारवाई करन मंग पतर लेके पहुंचे इसाई पायचारे अगे जथेदार ने कई अजहिया कटनावा गिनवाई यां जिस जबरन तरम परिवर्तन करवाई जारे नी जथेदार ने फी सरकार नूवा ज़हे लोका खिलाफ एक्षन लेंग दि मांग कीती है तरम परिवर्तन की है तरम परिवर्तन कदू अथराज योग हो जान दै तरम परिवर्तन बारे सवी दान की केंदे इसनू लेके पारत दिविच कानून की है आतिव जेकर कोई शक्स अपना तरम बदलना चौन्द है ता उसनु लेके कानूनी प्रकिर्या की है तरम दो तरीकियां दिनाल बदलिया ज़ा साकते है पहला तरीका कानूनी प्रकिर्या दा पालन करके दूसरा तार्मिक स्थान ते जाके तै मर्यादा दा पालन करके देना पवेगा नोटिस देन देती तो 60 दिना दे अंदर ही तरम बदल्या जावेगा कचेरी या फिर वकील तो एक एफिडेबिट बनाना पवेगा एफिडेबिट चो अपनी सारी जानकारी देनी पवेगी तरम बदली जान्तुपाद अपना नवा नाम अते तरम गैजर्ट आफिस दिवेच जाके रिजिस्टर वी कुर्वाना होवेगा हुन थोड़ा कानून बारे वी समझ लेन्यां अते वी जान लेन्यां की सवीदान इस बारे की कहन्द है सवीदान दे आठिकल पच्ची तो अठाई देवेच नागरिका नू तरम चुनन अते प्रचार पसार करन्दा अधिकार हुन दै मतलब है कि जिस दी मर्जी होवे ओ किसे वी तरम नू मनने अते उस दी पालना करे डरातम का के लालची या फिर तोखे दिनार तरम बदली करवोन ते एक साल दी सजा हो साकती है आईपीसी दी तारा 295 ए आते 298 दे तैत सजा हो साकती है पारदे कई सूब्यांच तरम परिवर्तन सबंदी कानून वी बनिया हुय है पारदे दा सूब्यांच एंटी कन्वर्जिन या फिर तरम बदली खिलाफ कानून है सबतो पहला कानून ओडिशा देवेच उनिसो स्तार्ट च बनाया गया गुजरात, मदपर्देश, अरुनाचल पर्देश, चतिसगड, चारखंड, उत्राखंड, उत्तरपर्देश, करनाटक अते हिमाचल पर्देश देविचला को हुंदै हर्याना विदानसबा बलो वी एंटी कन्वर्जिन बिल नो पास कीता जा चुकिया हर्याना विदानसबाब लो पास बिल ते राष्ट्रपती दी मोहर लगणी अजे बाकी है राष्ट्रपती दी मोहर बाद हर्यान दिविच में कानून बन जावेगा सार्या सुब्यांद विच कानून दी उलंगण करनुते सजाते जुर्माना राशी वक्खोवाख है पंजाब विच तरम परिवर्तन सबंदी अजेहा कोई कानून ही नहीं है सांजा स्पेशल दे विच फिलाल इन नहीं मेनियों दुछ जाज़त पर पंजाब वते देश दुनिया दियां वड़ियां खबरान देखने देले तुसी बढ़े रो एबी पी सांजा दिना